नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए Sunday Comment Box में, जहां हम आपके पूछे गए इंपॉर्टेंट सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करते हैं। तो चलिए गाइस, ज़्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। First question, Shweta Jha, sir मेरा खरगोश मटर का छिलका ज़्यादा खाता है, क्या करें? तो देखिए, आप मटर का छिलका 20% के हिसाब से अपने Rabbit को खिला सकते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं देना है, no problem. Next question, Pran Kumar Jaiswal, भैया जी मेरी Rabbit का पैर टूट गया है पर पर अच्छी तरह चल फिर रही है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगा ना? तो देखिए, अगर उसका पैर टूट गया है तो आप उसका किसी अच्छे वेट डॉक्टर से प्लास्टर जरूर करवा लीजिए, क्योंकि Rabbit को कितना भी दर्द हो वो बहुत ज़्यादा चीखते या चिल्लाते नहीं हैं। ये टोटल आप पर ही डिपेंड करता है कि आप उसकी देखभाल कैसे करते हैं। अगर आपको लगता है कि उसका पैर टूट गया है तो आप हड्डी डॉक्टर के पास ले जाकर प्लास्टर जरूर करवा दीजिए, चाहे वो इंसानों के डॉक्टर हो या फिर जानवरों के। Next question, Sumit Kumar, sir मेरी खरगोश हंड्रेड परसेंट प्रेगनेंट थी, छत्तीस दिन हो गया है, उसने बच्चे नहीं दिए, क्या करें? तो देखिए, अगर आपको लगता है कि आपकी मादा खरगोश हंड्रेड परसेंट प्रेग्नेंट है और उसका प्रेगनेंसी पीरियड छत्तीस दिन का हो गया है, तब आपको ज़रूर डेट जोड़ने में कोई भूल हो गई होगी, क्योंकि मादा खरगोश उनतीस से बत्तीस दिन के भीतर बच्चे जन्म दे देती है। इसलिए आप अभी कुछ दिन और वेट कर लीजिए, अगर वो प्रेग्नेंट होगी तो बच्चे ज़रूर देगी, वरना आपको फिर से उसका मीटिंग करवाना होगा। Next question, Amit Chaudhary Chaudhary, sir मेरी फीमेल Rabbit प्रेग्नेंट है, उसे मैंने उठाया था, कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी बच्चे के लिए? तो भाई वैसे तो प्रेग्नेंट Rabbit को कभी भी ज़्यादा ऊंचाई वाली जगह पर नहीं रखना चाहिए और ना ही उसे गोद में उठाना चाहिए, वरना उसके पेट में बन रहे बच्चों को प्रॉब्लम हो सकता है। और अगर आपने उसे उठा लिया है तो उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, बट आपको दोबारा ऐसी गलती नहीं करनी है। Next question, Shiv Sagar Singh Lodhi, sir ji मेरी मादा खरगोश 25 दिन की प्रेग्नेंट है, पेशाब में ब्लड आ रहा है, क्या मतलब है? Please reply. और सर जी खरगोश प्रेग्नेंट होने के दौरान कितने दिन में नेस्टिंग शुरू करती है? Please reply sir ji Sunday को। तो भाई देखिए, प्रेग्नेंट खरगोश ज़्यादातर बच्चे देने के 24 से 48 घंटे पहले ही नेस्टिंग करना स्टार्ट करती हैं और बहुत सी मादा खरगोश प्रेग्नेंट होने के एक हफ्ते बाद से ही नेस्टिंग करना स्टार्ट कर देती हैं, तो उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। और रही बात उसके ब्लड पेशाब में आने की, तो आप उसे ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिलाने की कोशिश करें, वो नॉर्मल हो जाएगी। Next question, Vishal Saroj, rabbit का नाखून काट सकते हैं? तो इसका आंसर है yes. Next question, Deepa Diu Diu, hello sir मादा खरगोश को टी पिला सकते हैं? तो इसका आंसर है नहीं। Next question, Abhijeet Mishra, hello sir आपका वीडियो बहुत अच्छा लगता है, वेरी इंफॉर्मेटिव वीडियो। मेरे पास दो मादा Rabbit हैं और दोनों ही प्रेग्नेंट हैं। एक ने नेस्टिंग करना शुरू कर दिया है, वो 21 दिन की प्रेग्नेंट है, लेकिन वो दूसरी मादा खरगोश इस मादा खरगोश की नेस्ट को तोड़ देती है, क्या करूं? Reply me sir. तो इसका सिंपल सा सोल्यूशन है कि आप दोनों को सेपरेट यानी अलग अलग करके रखें बस। Next question, किंग खान, प्लीज मुझे बताएं खरगोश कितने बार मीटिंग करता है, please reply me Sunday comment. तो भाई नर खरगोश जब तक मादा खरगोश के पास रहेगा वो हमेशा मीटिंग करने की ही कोशिश करेगा, बट आपको अगर अपनी मादा खरगोश को प्रेग्नेंट करना है तो आप उसे नर खरगोश के पास चार से पाँच दिन तक रख सकते हैं। वैसे मादा खरगोश एक ही फॉल ऑफ में प्रेग्नेंट हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुरुदेव कुमार, खरगोश को खाने में क्या क्या खिलाएं? तो भाई खरगोश को क्या क्या खिलाना पिलाना चाहिए इस टॉपिक पर मेरे चैनल पर वीडियोज हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख लीजिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, दयासिर दामोर यारयाम, भैया मेरा मादा खरगोश को बहुत दिन हो गया लेकिन अभी तक बच्चा नहीं दिया, दोबारा मीटिंग नहीं करने देती है, प्लीज भैया रिप्लाई संडे और मंडे रिप्लाई। तो भाई अगर मादा खरगोश एडल्ट और हेल्दी होती है तब वो मीटिंग के उनतीस से बत्तीस दिन के भीतर बच्चों को जरूर जन्म दे देती है, और अगर उसको कोई प्रॉब्लम है तब वो प्रेग्नेंट नहीं होती है और ना ही नर खरगोश को मीटिंग करने देती है, और प्रेग्नेंट हो जाने के बाद भी मादा खरगोश मीटिंग नहीं करने देती है। इसलिए आप अभी और कुछ दिन इंतजार कर लीजिए, सब कुछ क्लियर हो जाएगा, आपको बहुत ज्यादा टेंशन नहीं लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लक्ष्मी, सर मेरा Rabbit पानी नहीं पीता है, बिल्कुल ही नहीं पीता है, पर कुछ दिन से मैं इनको नमक चीनी पानी हल्की मात्रा में घोल कर देती हूँ तो सभी पी लेते हैं, पूरी पानी खत्म कर देते हैं। तो सर आप बताएं कि नमक चीनी पानी देने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी मेरी Rabbit को, सर प्लीज रिप्लाई सर। तो देखिए ज़्यादा नमक हो या ज़्यादा चीनी, दोनों ही Rabbit के लिए हानिकारक होते हैं, इसलिए आप जहां तक हो सके उन्हें सादा पानी पिलाने की आदत डालें और पूरी तरह से सादा पानी ही पिलाने की कोशिश भी करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रिकेट टेक, क्या थ्री मंथ की Rabbit बच्चे देती है, please reply Sunday comment box. तो भाई इसका आंसर है 95% नहीं, बट 5% में बहुत ज़्यादा हेल्दी होने पर थ्री मंथ की मादा खरगोश प्रेग्नेंट हो सकती है, लेकिन आपको हमेशा सिक्स प्लस मंथ हो जाने पर ही मादा खरगोश का मीटिंग करवाना चाहिए। Next question, Krishnakant Singh, sir rabbit कितने साल तक बच्चे दे देती है? तो इसका आंसर है मादा खरगोश दो से पाँच साल तक बच्चे दे सकती है। यह टोटल डिपेंड करता है उसके खान पान और रख रखाव पर और उसकी कैपेसिटी के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरिहर ओम, सर कैसे पता करें कि हमारा खरगोश ने अपने बच्चों को कब दूध पिलाई है? तो भाई जब मादा खरगोश बच्चों को दूध पिला देगी तब आपको बच्चों का पेट एक तरफ फूला हुआ नजर आएगा, जिसे देखकर आप आसानी से पता लगा सकते हैं कि बच्चों ने दूध पिया है या नहीं। Next question, relative video, sir मेरा Rabbit घोंसला बनाया है, क्या वो खुद दूध पिलाएगी? तो इसका आंसर है यस, बट आपको हमेशा बच्चों को माँ के पास ही रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुनील गोगोई, मेरा फीमेल Rabbit चौबीस दिन की प्रेग्नेंट है और वो कल से ठीक से खाना नहीं खा रहा है, तो कुछ उपाय बताएं प्लीज। तो देखिए हो सकता है उसे गैस वगैरह की प्रॉब्लम हो गई हो या फिर उसे कोई अंदरूनी प्रॉब्लम हो, आप उसे थोड़ा हींग या अजवाइन का पानी दे दो, जिससे अगर गैस वगैरह की प्रॉब्लम होगी तो वो नॉर्मल हो जाएगी। और अगर वो कुछ घंटों में नॉर्मल नहीं होती है तब आप उसे एक बार किसी अच्छे वेट डॉक्टर को जरूर दिखा लें। Next question, N X T Ahad, मैंने डिलीवरी के तेरह दिन बाद गलती से मीटिंग करवा दिया, प्लीज क्या करें? तो देखिए आप जब तक माँ खरगोश बच्चों को दूध पिलाती है उसे अच्छे से खिलाएं पिलाएं और बच्चों को उसके पास ही रखें।
और जब वो दूध पिलाना बंद कर दे तब आप बच्चों को माँ से दूर रखें, जिससे वो दोबारा नए बच्चों को जन्म दे सके। Next question, Mohit Singh, hello sir, मेरे पास फीमेल Rabbit है, मैंने उसे मिट्टी में छोड़ रखा है, मुझे पहले से वेट कम लग रहा है, मुझे लगता है उसने बच्चे दिए हैं पर उसने अपने बिल का मुंह आगे से मिट्टी के साथ बंद कर दिया है, क्यों? तो देखिए, आपको उसने बिल का मुंह बंद कर दिया है ये सोचकर जरा भी घबराना या टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि माँ खरगोश बच्चों की सेफ्टी के लिए उन्हें किसी भी प्रकार की हवा वगैरह ना लगे और किसी शिकारी जानवर का खतरा ना हो, वो बिल को बाहर से बंद कर देती है, सिर्फ दूध पिलाने के लिए ही बिल को खोलती है। इसलिए आपको जरा भी टेंशन नहीं लेना है, बच्चे बिल के अंदर भी आसानी से सर्वाइव कर जाते हैं। Next question, Abhiyan Rahman, rabbit बच्चे दे दी है, निकलते नहीं हैं। तो देखिए भाई, जब बच्चे 25 से 35 दिन के हो जाएंगे तब वो खुद ही माँ के साथ धीरे धीरे बाहर निकलना शुरू कर देंगे। आपको बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है और ना ही बच्चों को बाहर निकालने की जल्दबाजी करनी है। बस आप माँ खरगोश को अच्छे से खिलाएं पिलाएं और उसका डाइट अच्छे से मेंटेन करें, जिससे वो दोनों टाइम प्रॉपर तरीके से बच्चों को बिल के अंदर जाकर दूध पिला सके और बच्चे हेल्दी रहें। Next question, active Alfaz and tech, rabbit काट लेने पर कौन सी बीमारी होती है? तो इसका आंसर है कोई भी नहीं, बट आप उसके काटने के स्थान पर सेवलॉन से या डेटॉल से साफ सफाई करके अपनी सेफ्टी के लिए डॉक्टर की सलाह से कोई भी ऑइंटमेंट लगा सकते हैं। और खरगोश के काटने से कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, आपको खरगोश के काटने पर ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। Next question, Mukesh Kumar, sir मेरा Rabbit एक बार ब्रीडिंग किया और बच्चा दे दिया, खतरा तो नहीं होगा ना सर? भाई जब उसने मीटिंग करके बच्चे दे दिया और कोई दिक्कत नहीं हुई तो अब क्या दिक्कत होगी, कोई भी खतरा नहीं होगा, no problem. Next question, Akash Arora, क्या Rabbit को खीरा और बिस्कुट खिला सकते हैं? तो इसका आंसर है यस, बट लिटिल अमाउंट में। नेक्स्ट क्वेश्चन, वरुण एलेक्स, मेरा खरगोश काटती है और सोती भी है, क्या प्रेग्नेंट है? तो इसका आंसर है 95% तक यस, क्योंकि ऐसी हरकत मादा खरगोश प्रेग्नेंट होने के बाद ही ज़्यादा करती हैं। और गाइस, जिन जिन भाई बहनों का कमेंट पिक नहीं हो पाया है, मैं कल Sunday comment box part two यानी Monday Reply Box में उन क्वेश्चनों को पिक करके रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूंगा। और गाइस, वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और गाइस, जिन जिन भाइयों का कमेंट पिक नहीं हो पाता है उसका सिर्फ एक ही वजह होता है कि मैं उनके कमेंट को सही तरीके से पढ़ नहीं पाता हूँ, इसलिए आप लोग जहाँ तक हो सके अच्छे से लिखने की कोशिश करें जिससे बात समझ में आ जाए। तो चलिए गाइस, मिलते हैं कल Monday Reply Box में, तब तक के लिए जय हिंद।